बाहर भी नहीं बोलने देते, यहां भी नहीं बोलने देते आप लोग।
विपक्षी नेताओं को BJP की सरकार निपटाने में लगी है। आज फिर SANJAYSINGH का दर्द खुलकर बाहर आ गया। ईडी सीबीआई के दुरुपयोग पर उन्होंने पीएम modi को कटघरे में खड़ा कर दिया। उन्होंने ईडी के दुरुपयोग पर सवाल खड़े किए। SANJAYSINGH ने कहा कि नीरव modi, विजय माल्या, नितिन संदेसरा, ललित modi, रेड्डी ब्रदर्स, येदियुरप्पा, व्यापम घोटाले, चाहे जितने भी बड़े घोटाले हों, अगर भ्रष्टाचारी BJP से जुड़े हैं तो उन पर कार्रवाई नहीं की जाती, जिसको लेकर SANJAYSINGH ने फिर से modi सरकार को ललकारा है।
तीन हजार छापे ईडी के द्वारा मारे गए और मात्र तेईस लोगों को कन्विक्ट किया गया।
आंकड़े देखें तो अभी तक किसी भी भ्रष्टाचारी BJP नेता के खिलाफ ईडी सीबीआई ने कार्रवाई नहीं की, लेकिन विपक्ष के नेताओं को चुन चुनकर जेल में डालने की साजिश रची जा रही है। चाहे वो राहुल गांधी हो, SONIYAGANDHI हो, केजरीवाल हो, मनीष सिसोदिया हो, तेजस्वी यादव हो, सबको डराया जा रहा है। BJP की modi सरकार बौखला गई है, वो अपने विरोधियों को निपटाने में लगी है। विपक्षी नेताओं को modi सरकार गैर कानूनी तरीके से फंसा रही है। BJP ने साम दाम दंड भेद हर प्रकार की नीति अपना ली है, लेकिन उसके सभी मंसूबों पर पानी फिर गया है। बहुजन नेता BJP की जांच एजेंसियों से डरने वाले नहीं हैं, जिससे BJP की सारी साजिश नाकाम हो गई है। बड़ा सवाल यह है कि ईडी देश का पैसा डकारने वालों के खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं करती? मतलब साफ है, BJP अपने विरोधियों को नेस्तनाबूद करना चाहती है। वो चाहती है कि देश में सिर्फ BJP नेताओं का एक छत्र राज रहे, देश में एक ही पार्टी रहे। वो संविधान लोकतंत्र को खत्म करना चाहती है, तभी तो जांच एजेंसियों का लगातार दुरुपयोग हो रहा है। लेकिन अब BJP का चेहरा बेनकाब हो चुका है। जनता भी अब BJP की चाल समझ चुकी है। अब ईडी सीबीआई की कार्रवाई पर जनता भी हंस रही है, क्योंकि अब BJP का चाल, चरित्र और चेहरा उजागर हो चुका है। Bureau report, national Dastak.
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।